Hello champions, welcome back to let's score 100। दोस्तों आज का हमारा जो टॉपिक है वो है क्लासिफिकेशन ऑफ मिनरल। इसमें आप लोगों को iron, major iron ore belts को लर्न करने में बहुत दिक्कत आती है, कहां पे हेमेटाइट, कहां पे मैग्नेटाइट, बट आपकी ये प्रॉब्लम आज बिल्कुल दूर हो जाएगी। आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए। और एक और कंडीशन है, आप पेन और रजिस्टर जो आप लोगों से हर वीडियो में बोलता हूं उसको लेके बैठिए। ऐसी ऐसी ट्रिक्स शेयर करूंगा कि चुटकी में आसानी से आप लोगों को वो सब कुछ लर्न हो जाएगा। आइए इसी के बाद इसी के साथ हम लोग शुरू करते हैं। तो हमारा टॉपिक है क्लासिफिकेशन ऑफ minerals, राइट। सबसे पहले क्या है minerals. ये टर्म कुछ सुना सुना सा लगता है, राइट, बट अगर जिस स्टूडेंट को minerals की डेफिनेशन लर्न करने में दिक्कत होती है उनके लिए मैं एक खास फॉर्मूला लेके आया हूं। अगर आप इसे याद रखेंगे तो ट्रस्ट मी, आप कभी भी मिनरल की डेफिनेशन नहीं भूलेंगे। और यह फॉर्मूला है होमो होमो नॉस डिस। इस फॉर्मूले की हेल्प से आप मिनरल की डेफिनेशन को हमेशा हमेशा के लिए याद रख सकते हैं और कभी भी नहीं भूलेंगे। अगर आप होमोनॉस डिस के बारे में ज्यादा जानना चाहते हैं तो Previous Video देखिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आज हम लोग क्लासिफिकेशन ऑफ minerals में क्या क्या लर्न करने वाले हैं, metallic, non metallic and energy minerals. तो जहां तक एनर्जी minerals की बात है, coal, petroleum and natural gas के बारे में आप लोग जानते ही हैं। उस वाले टॉपिक पे जब हम लोग पहुंचेंगे तो डिटेल में डिस्कस करेंगे। आज हम लोग फोकस करेंगे मेटेलिक एंड नॉन मेटेलिक। तो देखिए मेटेलिक और मेटेलिक क्या होता है। सबसे पहले हम अगर मेटल की प्रॉपर्टी देखें, मेटेलिक मिनरल क्या होता है, मेटल की प्रॉपर्टी क्या होती है। मेटल की दो आज ऐसी प्रॉपर्टी बताऊंगा कि आपका जो मेटेलिक एंड नॉन मेटेलिक का जो कंफ्यूजन होती है बिल्कुल आप लोगों की दूर हो जाएगी। मेटेलिक क्या होता है, मेटेलिक प्रॉपर्टी क्या होती है। सबसे पहले जो मेटल्स होते हैं वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं। फॉर एग्जांपल आप कॉपर को ले लीजिए, copper is good conductor of electricity, right. और मेटल की दूसरी क्वालिटी क्या होती है, जो मेटल्स होते हैं मैलेबल होते हैं। मैलेबल मतलब आप उनके कूट पीट करके कोई भी शेप दे सकते हैं, कोई भी किसी भी मन चाहे शेप में आप ढाल सकते हैं। फॉर एग्जांपल देखिए मेटेलिक में भी आता है ये प्रीशियस, प्रीशियस मेटल्स हमारे आते हैं, राइट। जैसे गोल्ड हुआ या प्लेटिनम हुआ, ये हमारे मैलेबल होते हैं। बेसिकली जो मेटल्स की दो प्रॉपर्टी हम लोगों ने डिस्कस करी, एक तो मेटल क्या होता है, गुड कंडक्टर होता है, राइट। दूसरी प्रॉपर्टी क्या होती है मेटल्स की, वो मैलेबल होते हैं, यानी कूट पीट करके आप उनको काट पीट के कोई भी साइज आप साइज या शेप दे सकते हैं। फॉर एग्जांपल अभी आपने जो नोज में रिंग पहन रखी है या आपने जो ईयर रिंग पहन रखा है, राइट, आप चाहें तो नोज रिंग का आप रिंग बना सकते हैं या गोल्ड की चेन बना सकते हैं, राइट। तो ये मेटल की प्रॉपर्टी ही तो है, इसको इसको बोलते हैं, आप लोगों ने साइंस में जरूर पढ़ा होगा, मैलेबल, राइट। चलिए सो जो मेटल के हम लोग हम लोगों ने प्रॉपर्टी देख ली, राइट। और जो नॉन मेटल होते हैं, नॉन मेटल को आप कोई भी, अगर आप उनको आ, आप अगर उनको आप थोड़ी सी भी चोट मारेंगे तो ब्रेक हो जाएगा। लेकिन नॉन मेटल्स की अपनी एक अलग प्रॉपर्टी होती है। नॉन मेटल्स में सबसे मशहूर है माइका। माइका माइका जो हम इलेक्ट्रिक आयरन घर में हमारे होता है ना, इलेक्ट्रिक आयरन हो गया, माइक्रोवेव हो गया, अवन हो गया। बिकॉज माइका क्या है, माइका एक बहुत ही अच्छा इंसुलेटर का काम करता है। फिलहाल आज हम फोकस करेंगे मेटल्स पे, तो आइए देखते हैं। मेटल्स को हमने फिर डिवाइड किया है ferrous, non ferrous and precious में। तो फेरस मतलब क्या होता है? फेरस का मतलब होता है कंटेनिंग आयरन, जिसमें आयरन हो, राइट। और दूसरा है नॉन फेरस, नाम से ही पता चल रहा है। तो अब फेरस और नॉन फेरस में क्या फर्क होता है? जो फेरस मेटल होते हैं, जो फेरस मेटल होते हैं वो उनकी जो they are prone to rusting, इसको बोलते हैं लो कोरोजन रेजिस्टेंस। बट जो नॉन मेटल्स होते हैं, नॉन मेटल जैसे कॉपर, जो नॉन मेटल्स होते हैं वो हाई रेजिस्टेंस टू कोरोजन होते हैं, यानी नॉन मेटल्स में बहुत समय बाद रस्ट लगता है, जिसे हिंदी में बोलते हैं जंग, रस्टिंग, राइट। बट जो फेरस मेटल्स होते हैं उसमें बहुत ज्यादा, बहुत जल्दी you know rusting होती है, राइट। आप लोग चाहें तो प्रैक्टिकल कर सकते हैं। कोई आयरन की चीज अगर बारिश में भीग जाए या पानी में आप डुबो करके रख दें तो आप देखेंगे कि जो फेरस मेटल्स होते हैं उसमें बहुत ज़्यादा, बहुत जल्दी रस्टिंग होती है। रस्टिंग मतलब डिक्लाइन होने लगते हैं, राइट। तो अच्छा, एक चीज़ और है, अगर आपको फेरस मेटल्स एग्जाम में वन मार्कर में आ सकता है कि आ, दो फेरस मेटल्स के नाम बताइए या दो नॉन फेरस मेटल के नाम बताइए, तो इसका लर्न करने का बहुत ही आसान तरीका है। या ये भी आ सकता है कि आप दो नॉन मेटेलिक minerals के नाम बताइए, है ना। तो आइए देखते हैं इसको लर्न करने का क्या ट्रिक है। इसको लर्न करके बहुत ही आसान सी ट्रिक है। अगर आप ferrous minerals लर्न करना चाहते हैं तो देखिए ऑलरेडी लिखा हुआ है आयरन, तो इसको हम ऐसे लर्न कर सकते हैं, आयरन मैन, आयरन मैन ने, आयरन मैन ने निक, निक, निक जोनास प्रियंका के हस्बैंड है, तो निखिल का हम केवल निक ले लेंगे, राइट। तो आयरन, iron ore का हमने आयरन ले लिया, मैंगनीज का हमने मैन ले लिया। आयरन मैन ने निक को, को देखिए इसी में दिया सी ओ को, आयरन मैन ने निक को बेल्ट दिया। आपके सारे ferrous minerals आपको याद हो गए, राइट। बेल्ट है, हमको बाल्ट उतना तो कर ही लोगे आप लोग, राइट। अगर आपको नॉन फेरस लर्न करना है, इसको भी बहुत आसान सी ट्रिक है, ट्रिक है क्या है, cop lead to tin box. ये देखिए कॉपर का हमने, कॉपर का हमने कॉप ले लिया, लेड का हमने लेड ले लिया पूरा, कॉप लेड टू।
Lead to tin box. Box का बी ओ एक्स होता है, बट बॉक्साइट, बॉक्स से बॉक्साइट आप लोगों को याद हो जाएगी। तो इस तरीके से आप फेरस और नॉन फेरस मेटल्स को याद कर सकते हैं, राइट। और उसके बाद जहां तक इसकी बात रही नॉन मेटल्स को याद करने की, याद रखें नॉन मेटल्स में माइका बहुत मशहूर है। और उसके बाद आप लोगों ने पिछली वीडियो में उसके बारे में पढ़ा था, लाइमस्टोन के बारे में पढ़ा था, मार्बल के बारे में पढ़ा था, सैंडस्टोन के बारे में पढ़ा था। तो ये माइका हो गया, सैंडस्टोन हो गया, मार्बल हो गया और लाइमस्टोन हो गया, ये चार काफी है नॉन मेटल्स में, राइट। दोस्तों अगर आपको आ, मजा आ रहा है, चीजें आपको समझ में आ रही है, तो प्लीज सब्सक्राइब LETS SCORE100. चलिए अब हम लोग मूव करेंगे नेक्स्ट स्लाइड पे। तो next slide talks about ferrous. अभी हम लोगों ने पढ़ा था ferrous mineral. Ferrous मिनरल कौन से मिनरल होते हैं? ferrous मिनरल वही मिनरल होते हैं जिसमें आयरन कंटेंट होता है और जो they are prone to rusting, right. आइए देखते हैं ferrous मिनरल के बारे में। तो पहला पॉइंट है हमारा, ferrous minerals account for about three fourth, three fourth यानी 75, अगर परसेंटेज में आप कन्वर्ट करें तो 75% होता है। Ferrous minerals account for about three fourth of the total, ध्यान दीजिए आप लोग, total value of the production of metallic minerals. कह रहे हैं कि जो जितना हमारी कंट्री में मेटेलिक minerals का प्रोडक्शन होता है, आप लोग जानते हैं मेटेलिक minerals में प्रीशियस मिनरल भी आता है, गोल्ड, सिल्वर, प्लेटिनम भी आता है, राइट, कॉपर वगैरह भी आता है और ferrous मिनरल, फे, ferrous minerals भी आते हैं। तो इन सब में जो मेटल है यानी जो फेरस मिनरल है उसका three four seventy five percent ferrous metals का प्रोडक्शन होता है। ये अपने आप में हाईलाइट करने के लिए काफी है कि आयरन की क्या इंपॉर्टेंस है हमारी लाइफ में। आइए और भी देखते हैं, अभी कुछ और पॉइंट्स हैं। क्यों इतना ज्यादा, इतना ज्यादा क्यों प्रोडक्शन होता है ferrous minerals का यानी iron ore का? इसका रीजन है they provide a strong base for the development of metallurgical industries. Metallurgical industries क्या होती हैं समझते हैं। और मेटलर्जिकल इंडस्ट्री समझने से पहले एक चीज की तरफ आप लोगों का मैं ध्यान दिलाना चाहूंगा। फार्मर्स जितने भी इक्विपमेंट्स यूज करते हैं, चाहे थ्रेशर हो गया, चाहे ट्रैक्टर हो गया, चाहे हार्वेस्टर हो गया, प्लस ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में सोचिए कितनी क्वांटिटी में आयरन यूज हो रहा है। तो फा, फार्मर्स के इक्विपमेंट्स हो गए एंड ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज हो गई, और उसके बाद metallurgical industry, because you know metallurgical industry थोड़ा सा आप लोगों को समझने के लिए एब्स्ट्रैक्ट हो गया, एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट होगा, बट मैं एक्सप्लेन करता हूं। तो आप लोग एग्रीकल्चरल टूल्स हो गए और ऑटोमोबाइल्स जो हम लोग देखते रहते हैं, इसलिए मैंने इसका एग्जांपल दिया। आइए समझते हैं मेटलर्जिकल क्या होता है। मेटलर्जिकल का मतलब होता है, मेटलर्जिकल इंडस्ट्री का मतलब होता है आयरन ओर से, आयरन ओर से, sorry not iron ore, ores से मिनरल एक्सट्रैक्ट करना, फिर उस मिनरल को रिफाइन करके मेटल बनाना। फिर से रिपीट कर रहा हूं, मेटलर्जिकल इंडस्ट्री में क्या होता है, ओर्स से, देखिए जो ओर होता है, देखो पहले रॉक होती है, राइट। एक बार डायग्राम से आइए हम लोग समझ लेते हैं, डायग्राम से समझते हैं। देखिए यही बना देता हूं। ये देखिए, ये रॉक हो गई, राइट राइट, ये रॉक हो गई, हमारा सरफेस हो गया, राइट, ये रॉक हो गई। रॉक में, ये रॉक में कई चीजें होती हैं, मान लो जैसे कि ये ये ओर है, ठीक है। अब ओर, ओर तो है ये, ओर में सैंड भी हो, ओर में सैंड भी हो सकता है, सिल्ट भी हो सकता है, सॉइल भी हो सकता है, और भी ढेर सारी इंप्यूरिटीज होती हैं। जब हम ओर्स में से सैंड, सिल्ट, सॉइल और इन इंप्यूरिटीज को अलग कर देते हैं तब प्योर मिनरल निकलता है, राइट। और फिर उस प्योर मिनरल को हम रिफाइन करते हैं तब मेटल बनता है। I hope आप लोगों को समझ में आ रहा है। तो इस वजह से हैवी डिपेंडेंस है iron ore पे, और इसी वजह से जो फेरस मिनरल है वो total mineral produce, total mineral, total metallic mineral produced का 75% तो फेरस मिनरल ही होता है, यही वजह है। आइए तीसरा पॉइंट देखते हैं। इंडिया एक्सपोर्ट्स सब्सटैंशियल क्वांटिटीज, यानी बहुत बड़ी क्वांटिटी में, of ferrous minerals after meeting her internal demands. दोस्तों जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में प्रॉमिस किया था, ये जो चार पोर्ट्स हैं हमारे, दो, दो जो है ईस्ट कोस्ट पे और जो दो है वेस्ट कोस्ट पे, वो बहुत मशहूर हैं iron ore को एक्सपोर्ट करने के लिए, राइट। तो आइए एक बार देखते हैं कौन कौन से हमारे पोर्ट हैं, एक बार उनको देख लेते हैं, एक बार उनको देख लेते हैं, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए ये हमारे कौन कौन से पोर्ट हैं, इसे समझते हैं। ये देखिए, चलिए प्लॉट करना तो अगली स्लाइड में बताऊंगा आप लोगों को, पहले देख लीजिए। ये रहा अपना, ये उड़ीसा, उड़ीसा में रहा आपका पारादीप, उसके बाद ये उड़ीसा में अपना पारादीप हो गया, और ये आंध्र प्रदेश में अपना, ये आंध्र प्रदेश में अपना विशाखापट्टनम हो गया, और ये महाराष्ट्र, ये मैंगलोर, मैंगलोर हो गया कर्नाटका वाला, यहाँ आप लोग जानते हैं यहाँ पे कर्नाटका में अपना बेलरी वाला है iron ore mine. उसके बाद मारमा गांव में अपना गोवा और महाराष्ट्र वाला बेल्ट से iron ore एक्सपोर्ट किया जाता है, है ना, राइट। चलिए तो ये हो गया अपना। एंड इसको अगर आप लोग ये देखिए अपना ये 2000, इस, इसके बारे में आप लोगों को बोलना चाह रहा था कि जो नई वाली बुक है जो रेशनलाइज्ड है 2024 यानी अगले 2024 यानी अगले साल का जो हमारा मार्च 2024 में बोर्ड का एग्जाम होने वाला है, उसमें जो फैक्ट्स एंड फिगर्स दिए हुए हैं iron ore को लेकर के, उसमें आ, हर बुक में अलग अलग हो सकता है, मतलब जो लोग पुरानी बुक से पढ़ रहे हैं उसमें अलग फैक्ट्स एंड फिगर दिए होंगे, बट उससे परेशान नहीं होना है। जो 2024 बोर्ड के लिए जो बुक लिखी गई है उसमें उसके हिसाब से भी नंबर वन स्टेट है जहां पे iron ore का प्रोडक्शन सबसे ज्यादा होता है, नंबर वन उड़ीसा है, दूसरा छत्तीसगढ़ है, तीसरा कर्नाटका है और चौथा झारखंड है। परसेंटेज बदला है, थोड़ा बहुत परसेंटेज बदला है, बट जो स्टेट्स की जो पोजीशन थी in terms of producing iron ore वो उतनी ही है। और इन स्टेट्स के नाम को जो major iron ore producing states हैं उनके नाम को लर्न करने की भी वो एक बहुत अच्छी सी ट्रिक है जो हम लोग अगली स्लाइड में भी सीखेंगे।
तो अभी हम लोग फिर फिलहाल फोकस करते हैं इस पे, देखते हैं कि और क्या क्या है हमारे पास। iron ore आ गया। अब iron ore देखिए, iron ore is the basic mineral and the backbone of industrial development. क्यों बेसिक मिनरल क्यों? iron ore basic mineral ये है इसलिए भी है कि कोई भी मशीनरी बनाओ, कोई भी टूल बनाओ, कोई भी इक्विपमेंट बनाओ, iron ore उसमें आयरन लगेगा ही लगेगा, और इसीलिए इसको बैकबोन ऑफ इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट बनता है। कि कोई भी इंडस्ट्री हो, इंडस्ट्री में क्या चाहिए? मशीन्स एंड टूल्स चाहिए, और मशीन बनाने के लिए आपको आयरन की जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी, टूल की जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी, चाहे फार्मर्स के लिए इक्विपमेंट्स हो यानी एग्रीकल्चरल इक्विपमेंट्स हो। और सबसे बड़ी बात आप लोग देखिए ना, सबसे बड़ी बात क्या है, iron and steel industry, basically steel industry totally iron ore पे ही डिपेंड करती है, राइट। इसीलिए इसीलिए भी, और स्टील कितना यूजफुल है आप लोग जानते हैं, इसलिए भी इसको बैकबोन ऑफ द इंडस्ट्री बोला जाता है, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट बोला जाता है, backbone of the industrial development. दूसरा पॉइंट हम लोग देखते हैं, India is endowed with fairly abundant resource of iron ore. हमारे यहाँ iron ore काफी आ, अच्छी क्वांटिटी में मौजूद है, और आप लोग जानते हैं iron ore के जो चार बेल्ट्स हैं, अभी हम लोग उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे, है ना। उसके बाद India is rich in good quality iron ore. So दो बातें बोली इन्होंने कि हमारे यहाँ iron ore लार्ज क्वांटिटी में अवेलेबल है और iron ore अच्छी, मतलब good quantity and good quality दोनों तरह के iron ore हमारे यहाँ अवेलेबल है, right. Now will move to the next slide. Next slide में हम लोग पढ़ने वाले हैं iron ore का ही। आप लोग जानते हैं कि iron ore की दो वेराइटीज हैं जो हमारी कंट्री में आ, पाई जाती हैं। एक होता है मैग्नेटाइट और दूसरा होता है हेमेटाइट। आइए देखते हैं। तो ये रहा मैग्नेटाइट और ये रहा हमारा हेमेटाइट। देखिए जो मैग्नेटाइट होता है वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी का आयरन होता, iron ore होता है। बेसिकली हेमेटाइट और मैग्नेटाइट ये iron ore की दो क्वालिटीज हैं, यानी दो दो टाइप्स हैं, राइट, iron ore की, मैग्नेटाइट और हेमेटाइट। जो मैग्नेटाइट होता है उसमें जो मैग्नेटाइट जो iron ore होता है उसमें आयरन का कंटेंट सेवेंटी परसेंट तक होता है, यानी ये ज्यादा अच्छी किस्म का गुड क्वालिटी आयरन है, iron ore है। इससे जो आयरन निकलेगा वो अच्छी क्वालिटी का निकलेगा क्योंकि अप टू सेवेंटी परसेंट कंटेंट iron का होता है। एक बार पढ़ के देखते हैं, इसमें डिफरेंशिएट करने भी करने के लिए भी आ सकता है मैग्नेटाइट एंड हेमेटाइट। तो देखते हैं, देखिए मैग्नेटाइट में क्या है, magnetite is the finest iron ore. मैं ये फिलअप्स में भी आ सकता है एंड असर्शन और रीजनिंग में भी आ सकता है, तो ध्यान दीजिए आप लोग। Magnetite is the finest iron ore with high content of iron up to seventy percent. Hematite में फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट होता है। आइए देख लेते हैं। Hematite iron ore is the most important, ये इंडस्ट्रियल iron ore है in terms of the quantity use. हमारे यहां जितनी भी इंडस्ट्रीज हैं Most of them use hematite only, ठीक है। In terms of quantity used सबसे ज्यादा खपत किसकी है? हेमेटाइट की है, राइट। हालांकि hematite it is a slightly lower iron content, यानी जो हेमेट, जो हेमेटाइट होता है, जो हेमेटाइट आयरन ओर होता है उसमें जो आयरन का कंटेंट होता है, कंटेंट होता है वो केवल 50 टू 60% होता है, राइट। अब देखिए ये जो दूसरा हमारा पहला वाला जो हमारा मैग्नेटाइट आयरन ओर है, it has excellent magnetic qualities, excellent magnetic qualities and ये इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्री, इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्रीज में, यानी यू नो इलेक्ट्रिकल आप लोग समझते हैं जैसे कि रिलेटेड टू इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स, जो हमारे इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स होते हैं जैसे आपका हीटर हो गया या आ, और भी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स हैं जो बिजली से चलने वाले उपकरण हैं, उन सब में ज़्यादा इनका यूज होता है, राइट। अब ये वाला पॉइंट हम लोग देखते हैं, आई होप आप लोगों को मैग्नेटाइट और हेमेटाइट बहुत ही सिंपल था। मैग्नेटाइट क्या होता है, हाई मैग्नेटाइट में सब बहुत सिंपल सा है। मैग्नेटाइट में क्या है, सेवेंटी, मैग्नेटाइट जो आयरन ओर है उसमें सेवेंटी परसेंट आयरन कंटेंट होता है, वो हाईली मैग्नेटिक होता है और इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्री में काफ़ी यूज होता है। एंड जो अपना हेमेटाइट है, hematite in terms of use ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी हमारे यहाँ जो ज़्यादातर इंडस्ट्रीज हैं वो हेमेटाइट यूज़ करती हैं और हेमेटाइट में जो आयरन का कंटेंट होता है फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट होता है, राइट। चलिए अब हम लोग इसे देख लेते हैं। इन दो हज़ार, इन, इन टू जीरो वन एट मतलब दो हज़ार अठारह उन्नीस में, ट्वेंटी एटीन, ट्वेंटी नाइनटीन में almost entire production of iron ore, ये आप लोगों की देखिए, ये अब जो हमारा दो हज़ार चौबीस के लिए एनसीईआरटी ने बुक निकाली है उसका ये लेटेस्ट फैक्ट एंड फिगर है, तो आप लोग यही याद कर सकते हैं, राइट। तो ट्वेंटी एटीन और नाइनटीन में जो entire production of iron ore था वो ऑलमोस्ट ninety seven percent, ninety, ninety seven percent Odisha, Chhattisgarh, Jharkhand, Orissa, Chhattisgarh, Karnataka और झारखंड से हुआ था। एंड द रिमेनिंग प्रोडक्शन थ्री, जाहिर सी बात है नाइन्टी सेवन परसेंट इन लोगों ने किया तो थ्री परसेंट बचा, थ्री परसेंट यानी अदर स्टेट्स का आयरन ओर के प्रोडक्शन में केवल थ्री परसेंट था। फोर स्टेट्स मिलाकर के ninety seven percent iron ore produce कर रहे हैं। जैसा कि पिछली स्लाइड में मैंने आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि जो इंडिया के major iron ore producing states हैं उनका नाम लर्न करने की एक बहुत ही आसान सी ट्रिक है, आप लोगों के साथ शेयर करता हूं, प्लीज आप लोग ध्यान से देखिए। देखिए ये ट्रिक ये है, क्या किस चीज की ट्रिक है, major iron ore producing states in India, उसको लर्न करने की ट्रिक है ये है, प्लीज आप लोग ध्यान से देखिए। दिशा, दिशा छठ मनाने, दिशा छठ मनाने, दिशा छठ मनाने कार से, दिशा छठ मनाने कार से झारखंड गई, झारखंड गई। दोस्तों जैसा मैंने आप लोगों से Previous Video में भी प्रॉमिस किया था, जो कैपिटल लेटर में लिखे हैं हमारे सारे स्टेट्स हैं, जो स्मॉल लेटर में लिखेंगे वर्ड्स वो केवल हेल्पिंग वर्ड्स हैं, उन्हें हम बाद में हटा सकते हैं। अब जैसे फॉर एग्जांपल मनाने हटा सकते हैं, गई हटा सकते हैं, से हटा सकते हैं। अब दिशा में क्या हो गया, उड़ीसा, उड़ीसा नंबर वन स्टेट है। दूसरे नंबर पे छठ, मतलब देखो दिशा छठ मनाने कार से झारखंड गई। अब इसमें इंडिया के major iron ore producing states आ गए, राइट। अब दिशा मतलब क्या होगा, उड़ीसा, छठ मतलब छत्तीसगढ़, कार मतलब कर्नाटका, झारखंड मतलब आप लोग समझते ही हैं, राइट। अगर आप लोग चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिए, ये बहुत ही हेल्पफुल है, राइट। चलिए, I hope आप लोगों ने वीडियो को पॉज करके भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए अब हम दूसरा ये पढ़ते हैं, क्या पॉइंट है। ये देखिए कुदरे लिखा है, कुदरे इन कन्नड़ा, कन्नड़ लैंग्वेज, जैसे हमारी हिंदी इंग्लिश लैंग्वेज है उसी तरह से कन्नड़ लैंग्वेज है। कन्नड़ लैंग्वेज में कुदरे का मुख, कुदरे का मतलब हो, कन्नड़ लैंग्वेज में कुदरे का मतलब होता है horse. The highest peak in the Western Ghats of Karnataka. अभी हम लोग जब आ, वो चिकमगलुरु वाला बेल्ट पढ़ेंगे तो उसमें आएगा ये, right. Resembles the face of a horse. So basically केवल इतना आप समझ लीजिए कि कुदरे का कन्नड़ लैंग्वेज में कुदरे का मतलब होता है हॉर्स, दैट्स ऑल। उसके बाद एक और है, ये माइंस है बेसिकली, ये कुदरे मुख माइन है, अभी हम लोग पढ़ेंगे जब उस बेल्ट पे चलेंगे। उसके बाद आता है बैलाडिला। ये बैलाडिला जो हिल है, बैलाडिला हिल है, looks like the hump of an ox. हालांकि मेरी ड्राइंग बहुत अच्छी नहीं है दोस्तों, but I am trying to यार, ठीक है मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए, अगर ये बैल है, आई एम सो सॉरी, बैल का यार, बैल का जो ऊपर वाला, मतलब बैल के गले के ऊपर का जो हिस्सा होता है, राइट, उसे डील बोलते हैं, तो बैलाडिला इसी नाम से उसका नाम रखा गया बैलाडिला। I am so sorry. ये बेसिकली अगर एक बार ट्राई करता हूँ, बेसिकली अगर इसे बैल, ये देखिए ये हम्प होता है बैल के उस पर, राइट, तो अगर इसे अगर मान लेते हैं बैल है, फॉर एग्जांपल मान लेते हैं, तो ये ये इसकी बात कर रहा है, right. So the Bailadila hills look like the hump of an ox and hence its name, इसीलिए इसका नाम बैलाडिला पड़ा, राइट।
चलिए आई होप ये हमारा कंप्लीट हो गया, हम लोगों ने इसे कर लिया है कर लिया है। Now will move to the next slide. अब हमारा आ गया जो मेजर जो क्वेश्चन बन सकता है इस पे फाइव मार्कर क्वेश्चन यही बन सकता है, discuss the major iron ore belts of India. ये हमारा पांच नंबर का क्वेश्चन हो सकता है, इससे पांच नंबर के क्वेश्चन तो आ ही सकते हैं। और जो पिछली स्लाइड्स हम लोगों ने अभी पढ़ा उनसे टू मार्कर वन मार्कर, जैसे हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, इन सबसे two marker one marker question आ सकते हैं, राइट। तो चलिए देखते हैं major iron ore belts in India. तो मैंने आप लोगों से वीडियो के शुरुआत में ही प्रॉमिस किया था कि बहुत ही आसानी से लर्न हो जाएगा और उसकी ट्रिक भी है। अगर आपसे बोर्ड के एग्जाम में क्वेश्चन आता है, या अभी मान लीजिए आप लोगों का प्री बोर्ड होगा, राइट, प्री बोर्ड में भी ये क्वेश्चन आ सकता है। क्वेश्चन बेसिकली टॉपिक सारा का सारा बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखते हैं अगर क्वेश्चन आता है discuss the major iron ore belts in India, तो बहुत ही आसान है, आपको घबराने की जरूरत नहीं। आप केवल तीन देवियों की हम लोग मदद लेंगे। ये तीन देवियां हैं हमारी, दिशा, दुर्गा एंड बल्लरी, राइट। ये जो दिशा, दुर्गा एंड बल्लरी हैं, ये तीनों फ्रेंड्स हैं और हॉस्टल में रहती हैं, राइट। तो इन लोगों का मूड हुआ कि चलो गोवा घूम के आया जाए। तो दिशा, दुर्गा एंड बल्लरी, देखते हैं, ध्यान दीजिए प्लीज आप लोग, दिशा, दुर्गा एंड बल्लरी, ये तीनों देवियां, आ, इनको गोवा घूमने का मन हुआ। एंड जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि girls are very big Shahrukh Khan fan, तो इन लोगों ने सोचा यार गोवा तो चल ही रहे हैं, रास्ते में एक्चुअली ये लोग गुजरात में गुजरात के किसी हॉस्टल में रहती हैं, राइट। तो इन लोगों ने सोचा चलो मुंबई से होकर चलेंगे, शाहरुख खान की मन्नत भी देखेंगे। तो इन लोगों ने ट्रेन से गोवा की जर्नी स्टार्ट करी। फिर से रिपीट कर रहा हूं, दिशा, दुर्गा एंड बल्लरी ने, राइट। तो शाहरुख खान का मन्नत देखते हुए लोग कहां पहुंचे? शाहरुख खान का मन्नत कहां है? मुंबई में। मुंबई कहां है? महाराष्ट्र में। तो हमारा दिशा से, दिशा से क्या हो गया? दिशा से हमारा उड़ीसा झारखंड बेल्ट हो गया। दुर्गा से क्या हुआ? दुर्ग बस्तर चंद्रपुर बेल्ट हो गया। बल्लरी, बल्लरी से क्या हो गया? बल्लरी चित्रदुर्ग चिकमगलुरु तुमकुर बेल्ट हो गया। और चूंकि ये लोग कहां से जा रहे हैं? मुंबई से। मुंबई कहां है? महाराष्ट्र में। तो महाराष्ट्र गोवा बेल्ट हो गया। आई होप ये ट्रिक आपको अच्छी लगी। अगर आपको ये ट्रिक अच्छी लगे प्लीज लाइक द वीडियो. चलिए अब इसे हम देखते हैं वन बाय वन करके हम सारा पढ़ेंगे। तो दिशा आप लोग जानते हैं उड़ीसा के लिए है, है ना? दुर्ग है, मैंने इसे दुर्गा बना दिया, इतना मॉडिफिकेशन तो आप लोग कर ही लेंगे, है ना। बल्लरी एज इट इज है, महाराष्ट्र गोवा एज इट इज है, राइट। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं, आप लोग जरा ध्यान दीजिए, यहाँ पे ना मैप की प्लॉटिंग आप लोगों को जो मैंने वीडियो की शुरुआत में प्रॉमिस किया था वो मैप की प्लॉटिंग हम लोग देख लेते हैं कि अगर मान लीजिए आता है कि मेजर आयरन ओर बेल्ट, सारा तो नहीं आएगा, लेकिन पता है जब आप लोग पांच फाइव मार्कर का आंसर लिखेंगे उसी उसी में अगर आप लोग अगर मैप में ये मार्क कर देंगे तो आप लोगों को काफी अच्छे मार्क्स मिल सकते हैं। आइए हम लोग देखते हैं ये ये जो मेजर आयरन ओर बेल्ट्स हमारे कौन कौन से हैं। ये देखिए, पहले हम पहले हम पढ़ेंगे ओडिशा और झारखंड। तो दोस्तों देखिए ये हमारा स्टेट है, ये हमारा स्टेट है ओडिशा।
ये हमारा उड़ीसा स्टेट है, केवल ओ लिख रहा हूँ उड़ीसा के लिए। ये हमारा झारखंड है, केवल मैं जे लिख रहा हूँ, झारखंड है। तो देखिए ये हमारा कौन सा कौन सा बेल्ट है, ये उड़ीसा झार उड़ीसा उड़ीसा झारखंड बेल्ट है हमारा। उड़ीसा झारखंड बेल्ट में अभी I think Odisha Jharkhand belt में अभी चलो पर डिटेल पढ़ लेते हैं, तब मैं वापस आके स्लाइड पे एक्सप्लेन करूंगा, तब ज्यादा समझ पाएंगे आप लोग। अभी रुक जाइए, अभी वापस आके करता हूं मैं। आई होप ये चारों बेल्ट आपको याद हो गए। अभी हम लोग वापस आएंगे, एक बार डिटेल पढ़ लेंगे तब आप लोगों को अच्छा समझ में आएगा। चलिए अब देखते हैं। हाँ, पहला हमारा हो गया Odisha and Jharkhand belt, right. देखते हैं ओडिशा झारखंड बेल्ट में क्या है। In Odisha high grade haematite. अच्छा एक चीज आप लोगों से शेयर करना चाह रहा था, मैग्नेटाइट का कहीं जिक्र ही नहीं है, राइट। ये जो चारों हमारे आयरन ओर बेल्ट हैं इसमें मैग्नेटाइट का कहीं भी जिक्र नहीं है। हेमेटाइट, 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 राइट। पहले दो में हेमेटाइट का है, बाद में भी आ, तीसरे में तीसरे में भी आई थिंक तीसरे में कुछ मेंशन ही नहीं है, और चौथे में भी कुछ नहीं मेंशन है, राइट। तो पहले दूसरे में हेमेटाइट का मेंशन है। आइए देखते हैं। In Odisha high grade haematite ore is found in, ध्यान दीजिए ये कौन सी माइंस है, Badam Pahar mines in the Mayurbhanj and Kendujhar district. आप लोग प्लीज ध्यान दीजिए, ऐसा समझा दूंगा ना तुरंत लर्न हो जाएगा। प्लीज आप ध्यान से देखिए। हमने क्या देखा, पहले स्टेट ऑफ उड़ीसा है, उड़ीसा में क्या है, बादाम बादाम पहाड़ माइंस है, और कौन सा आयरन ओर पाया जाता है, हेमेटाइट पाया जाता है। फिर से रिपीट कर रहा हूं, उड़ीसा है, उड़ीसा में हेमेटाइट पाया जाता है बादाम पहाड़ माइंस में, किसकी जगह, मयूरभंज एंड केंदुझर। अब आइए चले पहली वाली स्लाइड पे चलते हैं और आप लोगों को लर्न कराता हूं। आइए अब पहली वाली स्लाइड पे चल के लर्न करते हैं अच्छे से। हाँ, ये पहली वाली स्लाइड आ गई। देखिए हम लोगों ने क्या पढ़ा, हम लोगों ने पढ़ा कि उड़ीसा, ये रहा हमारा स्टेट ऑफ उड़ीसा। उड़ीसा में कहाँ, उड़ीसा में देखो ये रहा आपका मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट हो गया, और दूसरा हो गया केंदुझर डिस्ट्रिक्ट हो गया। अब ये आ गया अपना झारखंड। झारखंड में किस जगह, चलो झारखंड का बता ही देता हूं, बाद में पढ़ लेंगे। झारखंड में दो जगह, झारखंड में दो फेमस माइंस हैं, Gua G U A, Gua and Noa Noamundi. तो नोवा नोवामुंडी यहां पे पड़ता है, एक सेकेंड मैं सारा मिटा देता हूं फिर से। हाँ देखिए उड़ीसा में ये हो गया अपना मयूरभंज, और यहां पे हो गया केंदुझर, और उसके बाद गुआ, गुआ यहां पे पड़ता है, और अपना नोवामुंडी यहां पे पड़ता है। तो बेसिकली उड़ीसा और झारखंड का बॉर्डर है। तो आप लोग क्या कहिए, ये वाला, ये जो आपको डब्ल्यू जैसा दिख रहा है ना, इसको सर्कल कर दो, बड़ा सा सर्कल बना के, यह ये हो गया आपका, ये आपका हो गया Odisha Jharkhand iron ore belt हो गया, राइट। चलिए पिछली वाली स्लाइड पे चल के और पढ़ते हैं क्या है।
देखते हैं क्या है। हम्म, आइए फटाफट समझते हैं। आप लोगों को एक बार दिखा भी देता हूं। ये देखिए, ये देखिए गोवा है, आपको पीडीएफ मिल जाएगी, पीडीएफ में देख लेना। गोवा है, ये नोआ नोआमुंडी है, और उसके बाद अगर उड़ीसा में अगर आप लोग आएंगे तो ये अपना हो गया मयूरभंज और हो गया केंदुझर। मैंने ऑलरेडी समझा दिया आप लोगों को, है ना। तो ये, ये, ये अपना उड़ीसा ये वाला बेल्ट हो गया। और देखिए अब उड़ीसा का तो हम लोगों ने पढ़ लिया, झारखंड में देखते हैं। झारखंड बहुत ही आसान है। झारखंड में सिंहभूमि है, झारखंड में सिंहभूम डिस्ट्रिक्ट है। सिंहभूमि, सिंहभूमि डिस्ट्रिक्ट में दो फेमस प्लेसेस हैं, दुआ एंड नोआमुंडी, और यहां पे भी हेमाटाइट पाया जाता है। इसको लर्न करने की एक बहुत ही अच्छी सी ट्रिक है, तो मैं कहानी के माध्यम से आप लोगों को सुना रहा हूं, ध्यान से सुनिए, आपको तुरंत लर्न हो जाएगी। क्या क्या लर्न हो जाएगी, किस स्टेट में है, कौन सी माइंस है और कौन सा iron ore पाया जाता है। बहुत ही ध्यान से सुनिए। चलिए आइए समझते हैं। जैसे इसको हम लोग ऐसे याद कर सकते हैं, एक बार आप लोग चाहें तो खैर स्क्रीनशॉट आप लोग बाद इसे पॉज करके स्क्रीनशॉट ले ही लेंगे। बेसिकली आप लोग ये गोवा, नोआमुंडी, केंदुझर और मयूरभंज देख लीजिए। अब इसको लर्न करने की ट्रिक बता रहा हूं आप लोगों को। एक बार क्लीन करना पड़ेगा, मैंने क्लीन कर दिया। एंड देखिए कैसे लर्न करेंगे, ध्यान दीजिए आप लोग। दिशा, एक मिनट, दिशा, दिशा, दिशा झारखंडी, दिशा झारखंडी, इनका थोड़े समय के लिए नाम हम ऐसे रख लेते हैं, दिशा झारखंडी, राइट। उड़ीसा झारखंड बेल्ट को, उड़ीसा झारखंड बेल्ट को समझने के लिए, याद करने के लिए इनका नाम रख लेते हैं दिशा झारखंडी। देखो दिशा, ध्यान से देखिए आप लोग लर्न हो जाएगा। अब देखें ना, इसका नाम है ना उड़ीसा झारखंड बेल्ट, तो इसका नाम रख दिया मैंने दिशा झारखंडी। अब देखो दिशा, ध्यान से सुनिए, लर्न हो जाएगा। दिशा हेमा के साथ, दिशा हेमा के साथ बादाम, दिशा हेमा के साथ बादाम की, बादाम की पहाड़ी, बादाम की पहाड़ी, दिशा, दिशा हेमा के साथ बादाम की पहाड़ी पर, बादाम की पहाड़ी पर मयूर, बादाम की पहाड़ी पर मयूर एंड इंदु। पहले हम इसका नाम इंदु रख लेते हैं, बाद में बदल लेंगे। Indu, E N D U, Indu Jha, J H A, Indu Jha. अब इंदु से पहले अगर के लगा दो क्या हो जाएगा, केंदु, केंदुझर, जे एच ए आर, केंदुझर। ये देखिए रहा आपका केंदुझर, ठीक है। अब देखिए इसमें सारा आ गया। उड़ीसा में, उड़ीसा में हेमेटाइट iron ore मिलता है। कहां पे मिलता है? बादाम पहाड़ी पर, की हटा देना आप लोग, बादाम पहाड़ी पर, ठीक है। और किन किन जगहों पे मिलता है? मयूर भंज, इसे हम लोग भांजा, मामा भांजा, मयूरभंज।
मयूरभंज, मयूरभंज के नाम से याद कर लेते हैं। जैसे कंस और कृष्ण का मामा भांजे का रिलेशनशिप था, तो आज हम लोग कृष्ण और कंस की हेल्प लेंगे और इसे याद कर लेंगे। तो देखो बहुत ही आसान था, हमने उड़ीसा को दिशा बनाया, राइट। फिर क्या किया हम लोगों ने, दिशा हेमा के साथ बादाम की पहाड़ी पर मयूर भांजा एंड इंदु झा, बाद में इसे हम केंदुझर बना लेंगे। लर्न हो गया चुटकी में। आई होप आप लोगों को मजा आया, राइट। चलिए अब हम इसी तरीके से ये वाला लर्न करते हैं। उड़ीसा को हो गया, झारखंड का, झारखंड का हम लोग लर्न करते हैं। झारखंड में एक मिनट, झारखंड में कौन कौन सा है देखते हैं। झारखंड में हमारा है, झारखंड में याद रखिए झारखंड को सिंह की भूमि भी बोला जाता है, सिंह, झारखंड को सिंह की भूमि, सिंह भूमि, सिंह भूमि है लेकिन इसे मैं भूमि बना दे रहा हूं समझने के लिए, आप लोग सिंह भूमि ले। झारखंड को सिंह की भूमि भी बोला जाता है, क्यों? क्योंकि देखिए पहले तो झारखंड से पहले तो बिहारी था, तो बिहार और झारखंड, बेसिकली झारखंड जो दशरथ मांझी थे, पैदा तो बिहार में हुए थे लेकिन वो बाद में झारखंड आ गए थे किसी माइंस में काम करने के लिए। तो उन्होंने जो इतनी हिम्मत जुटाई, ताकत जुटाई, वो झारखंड में रह करके जुटाई, इसलिए मैं ये बोल सकता हूं कि झारखंड के लोग शेर होते हैं, बहादुर होते हैं, राइट। तो झारखंड में सिंह की भूमि है, राइट। तो झारखंड में सिंह की भूमि पर, झारखंड में सिंह की भूमि पर हेमा ने, क्योंकि यहां भी हेमेटाइट पाया जाता है, झारखंड में सिंह की, सिंह भूमि, झारखंड में सिंह भूमि डिस्ट्रिक्ट है जिसमें हेमेटाइट iron ore पाया जाता है। अब माइंस का नाम याद करने की बहुत अच्छी ट्रिक है। झारखंड में सिंह की भूमि पर हेमा ने, हेमा ने guava, G U A V A, guava खाया, गुआवा खाया और गुआवा खाया और नोवा, गुआवा खाया और नोआ मुंडी, नोआ मुंडी, नोवा मुंडी का मैप बनाया। तो उड़ीसा वाला हम लोगों ने दिशा की हेल्प से याद किया था, झारखंड वाला कैसे याद करेंगे, झारखंड में कौन सी माइंस है, कौन सा iron ore पाया जाता है, तो बहुत ही सिंपल। क्या किया हम लोगों ने, झारखंड में सिंह भूमि पर, झारखंड में एक डिस्ट्रिक्ट है सिंह भूमि, सिंह भूमि में दो जगह हैं फेमस, गुआ एंड नोआमुंडी। तो गुआ, अगर हम गुआवा, गुआवा की जी यू ए वी, गुआवा की स्पेलिंग में से अगर हम वी ए हटा दें तो क्या है ना, गुआ निकल आएगा, और नोआमुंडी का मैप बनाया। तो इस तरीके से हम इसे लर्न कर सकते हैं। आई होप आप लोगों को मजा आ रहा है। कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें कि आपको ये ट्रिक कैसी लगी। Now will move to the next slide, and next slide talks about, हमारा पहला हो गया। अब हम पढ़ेंगे दुर्ग, बस्तर एंड चंद्रपुर। ध्यान दीजिए।
Durg, Bastar and Chandrapur. Basically Durg और बस्तर तो छत्तीसगढ़ में होता है, राइट। छत्तीसगढ़ के दो डिस्ट्रिक्ट्स हैं दुर्ग और बस्तर, और चंद्रपुर महाराष्ट्र में होता है। आप लोग देख लीजिए प्लीज, चंद्रपुर ये देखिए, दुर्ग और बस्तर ये रहा, छत्तीसगढ़ का मैप है, दुर्ग ये रहा, बस्तर ये रहा, और ये हमारा महाराष्ट्र का मैप है जिसमें चंद्रपुर ये रहा, ये रहा चंद्रपुर, बिल्कुल बॉर्डरिंग डिस्ट्रिक्ट है, है ना, गढ़ मतलब लगभग बॉर्डरिंग सेकंड गढ़चिरौली है, उसके बाद चंद्रपुर है, राइट। तो आइए समझते हैं, एक बार मैप में इसकी प्लॉटिंग कर लेते हैं पिछली स्लाइड में चल के पहले, चलो अच्छा समझ लेते हैं फिर चलते हैं मैप पर प्लॉटिंग करते हैं। पहले समझते हैं दुर्ग बस्तर चंद्रपुर बेल्ट में समझते हैं। अच्छा, जो दुर्ग बस्तर है दो स्टेट्स में है, दुर्ग बस्तर किसमें आ गया, छत्तीसगढ़ में आ गया, चंद्रपुर महाराष्ट्र में आ गया। ये समझते हैं, it lies in Chhattisgarh and Maharashtra. Durg हम लोग ऑलरेडी समझ चुके हैं। यहां पे, यहां पे ध्यान देने वाली बात है, वेरी हाई, ध्यान देना, वेरी हाई ग्रेड हेमेटाइट। अभी जो पिछले वाले बेल्ट में था, पिछले वाले बेल्ट में वेरी हाई वर्ड नहीं यूज हुआ था, इसमें वेरी हाई वर्ड यूज हो रहा है, इसलिए ध्यान दीजिए। वेरी हाई बट हेमेटाइट उसमें भी था। Hematite found in the famous Bailadila range of hills. आप इसे याद रखिए, बैलाडिला, बैल का जो हम्प होता है ना, जैसे कैमल में भी हम्प होता है, उसी तरह बैल ऑक्स में भी हम्प होता है, उसी के नाम पे इसका नाम Bailadila range of hills in the Bastar district of Chhattisgarh, right. जैसा कि अभी हम लोगों ने आ, आ, पहला वाला याद किया, आ, उड़ीसा झारखंड बेल्ट का याद किया ट्रिक से, उसी तरह इसकी भी एक कहानी की हेल्प से हम लोग याद कर लेंगे। आप लोग ध्यान दीजिए, बस याद करा दूंगा दो मिनट में। The range of hills comprise 14 deposits of super high grade hematite, यानी दुर्ग बस्तर छत्तीसगढ़ बेल्ट में ध्यान दीजिए, एक बार हाई ग्रेड हेमेटाइट का यूज हुआ है और एक बार हाई, हाई हेमेटाइट, एक बार हाई ग्रेड हेमेटाइट और दूसरी बात सुपर हाई ग्रेड हेमेटाइट की बात की है। देख लीजिए, वेरी हाई ग्रेड हेमेटाइट कहां मिलता है, बैलाडिला रेंज में, और बैलाडिला रेंज में ही 14 डिपॉजिट्स हैं। किसके सारे हैं तो ढेर सारे, लेकिन जो 14 डिपॉजिट्स हैं उसमें सुपर हाई ग्रेड हेमेटाइट पाया जाता है, राइट। इसमें लिखा हुआ है, आज देखते हैं, it has the best physical properties needed for steel making. तो एक क्वेश्चन में आ सकता है कि स्टील मेकिंग के लिए वन मार्कर में आ सकता है, स्टील मेकिंग के लिए बेस्ट आयरन ओर कौन सा होता है और किस आयरन बेल्ट के पास है। इसीलिए, इसीलिए शायद इसीलिए जो स्टील प्लांट, जो स्टील प्लांट्स हैं हमारी कंट्री के, वो दुर्ग, बस्तर और चंद्रपुर आयरन ओर फील्ड के आसपास ही लोकेटेड है, राइट। तो इस पॉइंट को स्पेशली आप लोग ध्यान दीजिए। उसके बाद iron, iron ore from these mines are exported, exported to Japan and South Korea via Visakhapatnam port. इस पे भी क्वेश्चन बन सकता है कि जो दुर्ग बस्तर चंद्रपुर जो हमारा आयरन ओर बेल्ट है, वहां से आयरन ओर किस कंट्री को एक्सपोर्ट किया जाता है और किस पोर्ट से। पोर्ट हो गया हमारा विशाखापट्टनम, एंड किस कंट्री को, Korea, South Korea and Japan. अब आइए चले पिछली स्लाइड पे चलते हैं और मैप में सारी प्लॉटिंग करके हम समझते हैं, राइट। आइए।
हम्म, आइए मैं आप लोगों को एक बार प्लॉटिंग सीख लेते हैं, फिर मैं आप लोगों को समझाता हूँ। अब देखते हैं सबसे पहले यहाँ पे जो हमने वो समझा, हम लोगों ने पारादीप तो समझ लिया था, आइए पारादीप पोर्ट भी देख लेते हैं। पारादीप पोर्ट भी देख लेते हैं यहाँ पे, एक मिनट, हाँ, इसे थोड़ा सा एनलार्ज करते हैं, राइट। पारा, इसमें हम लोग पारादीप एंड विशाखापट्टनम दोनों देखेंगे और iron ore का जो हमारा बेल्ट है दूसरा वाला वो भी देखेंगे। चलिए समझते हैं। देखिए ये जो हमारा पारादीप पोर्ट, आप लोगों को ये ये बल्ज दिख रहा होगा, ये उड़ीसा का मैप में ये बल्ज दिख रहा है, ये बल्ज जहां पे दिख रहा है ना, उस बल्ज से केवल थोड़ा सा नीचे, उस ये बल्ज जो दिख रहा है, ये बल्ज, इस बल्ज से थोड़ा सा नीचे, थोड़ा सा नीचे आप लोग यहाँ पे हमारा क्या है, पारा, मैं केवल पी लिखूंगा, ये हमारा पारादीप पोर्ट है जो यहाँ पे हमारा है ना उड़ीसा झारखंड बेल्ट, ये जो हमारा उड़ीसा झारखंड बेल्ट है iron ore का, यहाँ से आ, है ना, यहाँ से एक्सपोर्ट करते हैं। उसके बाद जो हमारा ये वाला हम लोगों ने पढ़ा दुर्ग बस्तर, हम लोगों ने देखा ना, देखिए उड़ीसा महाराष्ट्र का चंद्रपुर यहाँ पे है, दुर्ग हमारा यहाँ पे है, बस्तर हमारा यहाँ पे है, राइट। तो बेसिकली ये ये हमारा महाराष्ट्र है और ये हमारा छत्तीसगढ़ है। छत्तीसगढ़ में अपना बस्तर हो गया, दुर्ग हो गया, चंद्रपुर। तो ये देखिए यहाँ पे एक ये अपना वो वाला स्टेट है तेलंगाना, तेलंगाना मत जाने देना, जहाँ पे दोनों स्टेट मिल रहे हैं आप इसको सर्कल कर दीजिए, बेसिकली ऐसे सर्कल। एक बार फिर मिटा के आप लोगों को दिखाता हूँ, देख लीजिए यहाँ पे अपना दुर्ग हो गया, यहाँ पे चंद्रपुर हो गया, यहाँ पे अपना बस्तर हो गया, ठीक है। तो ये ऐसा अगर आप लोग सर्कल, लेकिन याद रखिए तेलंगाना मत जाने देना। ये हो गया अपना दुर्ग बस्तर चंद्रपुर बेल्ट हो गया, है ना। अब चूंकि ये किसके नजदीक है, अब लोग ध्यान दीजिएगा जरा, ये ध्यान दीजिए, यहाँ पे ये ये हम अपना किसका मैप है, आंध्र प्रदेश का, आंध्र प्रदेश का मैप है। आंध्र प्रदेश के मैप में जहां आंध्र प्रदेश स्टेट शुरू होता है, जहां पे ये थोड़ा सा देखिए अंदर की तरफ जा रहा है, है ना, ये यहीं पे पोर्ट है विशाखापट्टनम। बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान है, यहाँ पे अपना विशाखापट्टनम पोर्ट है, राइट। चलिए आई आई होप आप लोगों को समझ में आया। चलिए हम लोग नेक्स्ट स्लाइड पे मूव करते हैं और समझते हैं कि क्या क्या है। आइए, दुर्ग बस्तर चंद्रपुर हम लोग पढ़ रहे थे, नहीं दुर्ग, हाँ यही पढ़ रहे थे, लेकिन इसे छोटा करना पड़ेगा। हम्म राइट, ये छोटा हो गया। हाँ आइए अब इसे हम याद कर लेते हैं। ये तो मैप की प्लॉटिंग हो गई, आइए समझते हैं इसे कैसे याद करेंगे। छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र में कौन का आ, कौन सा पाया जाता है, कैसे पाया जाता है, देखते हैं। देखिए अब हम लोग, अब आप लोग जानते हैं कि आ, इसमें बैलाडीला रेंज वगैरह कैसे याद करना है, बहुत ही आसान सी ट्रिक है। देखिए मैं इसको लिख करके समझाता हूं आप लोगों को। दुर्गा दुर्गा, ध्यान दीजिए, दुर्गा बस्ता लेकर, दुर्गा, दुर्गा बस्ता लेकर चंद्रपुर, दुर्गा बस्ता लेकर, दुर्गा बस्ता लेकर चंद्रपुर गई, दुर्गा बस्ता लेकर चंद्रपुर गई, राइट, ठीक है, दुर्गा बस्ता लेकर चंद्रपुर गई, ये आप लोगों को याद ही हो गया सेकंड वाला। अब देखिए होता क्या है, अब इसको मैं थोड़ा सा दुर्गा, अब किस तरह का iron ore पाया जाता है उसको लर्न करा रहा हूं आप लोगों को। दुर्गा, दुर्गा हेमा के साथ, दुर्गा हेमा के साथ, दुर्गा हेमा के साथ, दुर्गा हेमा के साथ बैला डिला, दुर्गा हेमा के साथ बैलाडिला रेंज, दुर्गा हेमा के साथ बैलाडिला रेंज गई। अब देखिए, अब दुर्ग में हेमेटाइट iron ore पाया जाता है, बट याद रखिएगा वेरी हाई ग्रेड लिख दीजिएगा। बैलाडिला रेंज हो गया अपना ये बैलाडिला। बैलाडिला रेंज को याद करने की एक आसान सी ट्रिक है, इसको ब्रेक करते हैं वर्ड, वर्ड को, इस वर्ड को ब्रेक करते हैं तो हो गया बाई, बाई, चलो यहां लिख देता हूं बाई ला, बाई काम वाली बाई होता ना, बाई ला यानी काम वाली बोल रहे हैं, बाई ला, क्या ला, दिला, बाई ला दिला, इसको बाई ला दिला के फॉर्म में आप याद कर सकते हैं, तो बैलाडिला आपको याद हो जाएगा, राइट। और ये जो बैलाडिला है ये बस्तर, बिहार, बेसिकली छत्तीसगढ़ के बस्तर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। तो इसे हम लोग कैसे याद कर सकते हैं, बेसिकली क्या हो गया हमारा दुर्ग बस्तर चंद्रपुर बेल्ट में, कैसे हम, हम लोग इसे याद करेंगे, बेसिकली दुर्ग और बस्तर छत्तीसगढ़ में है, राइट। और यहां पे कौन सी रेंज है, बैलाडिला रेंज है, राइट, बैलाडिला रेंज, ये क्लियर हो गया। और ये जो बैलाडिला रेंज है इसमें range of hills comprise 14 deposits of super high grade hematite, इसे आप लोग जरूर याद रखिए, है ना। और ये वाला तो विशाखापट्टनम और जापान और कोरिया वाला हम लोगों ने पढ़ ही लिया। तो I think we need to move to the next slide. चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे देखते हैं। अब तीसरा हमारा आ गया, इसमें आप लोगों को बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग लगता होगा तीसरे वाले में, और बट ट्रस्ट मी ये बहुत ही आसान है, आप लोग केवल ध्यान से सुन लो, मैं लर्न करा दूंगा। पहले एक बार पढ़ लेते फिर लर्निंग करते हैं हम लोग। देखिए क्या है, बल्लरी, चित्रदुर्गा, चिकमगलुरु एंड तुमकुरु। बेसिकली ये ना कर्नाटका के चार डिस्ट्रिक्ट्स हैं, मैं आपको दिखा देता हूं। ये देखिए कर्नाटका के चार डिस्ट्रिक्ट्स हैं। देखो बल्लरी हो गया, बल्लरी हो गया, चित्रदुर्ग हो गया, चिकमगलुरु हो गया, तुमकुरु, राइट। ये चार डिस्ट्रिक्ट बेसिकली एक तरह देखो ना, अगर आप लोग देखो तो ट्रायंगल बन रहा है, राइट। और ये सारे डिस्ट्रिक्ट्स ये है ना कर्नाटका के हैं, ठीक है। चलिए अब इसे हम लोग आ, समझते हैं।
कि इन चारों बेसिकली इस एरिया में इसको क्या बोलेंगे, आयरन ओर फील्ड हो गया। बल्लरी, चित्रदुर्ग, चिकमगलुरु एंड तुमकुरु, ये फोर डिस्ट्रिक्ट्स हैं कर्नाटका के। आइए समझते हैं। जैसा कि हम लोग जानते हैं ये चारों डिस्ट्रिक्ट कर्नाटका के हैं, तो this belt lies in Karnataka, right. It has large reserve of iron ore. ये वर्ल्ड की large reserves of iron ore में से एक है, राइट। उसके बाद इसमें जैसे हम लोगों ने देखा था, अब कर्नाटका में जैसे हम लोगों ने देखा कि दुर्ग बस्तर, चंद्रपुर, दुर्ग बस्तर में कौन सा, कौन सा, कौन सी रेंज थी, बैलाडीला। वैसे यहाँ पे क्या है, कुद्रेमुख। कुद्रेमुख को याद करना बहुत ही आसान है। कुद्रेमुख देखिए क्या है, कुद्रेमुख। कुद्रेमुख को लर्न करने की सबसे आसान सी ट्रिक है। देखिए कुद्रेमुख की स्पेलिंग हम ऐसे याद करेंगे, कुदरे, कुद लिख लिया, कुद हो गया, इसे हम कुड़ी बना देंगे, कुड़ी, कुड़ी रे मुख, एम यू के एच। रितेश देशमुख है ना, देशमुख से आप याद कर लो मुख, वैसे मुख सबके पास होता है, ऐसे उसमें ट्रिक लगाने की जरूरत नहीं। देखो ये हो गया अपना कुद रे मुख, तो इसको आप लोग बना दो कुड़ी रे मुख। कुद्रेमुख माइंस कहां पे है, कर्नाटका में है, वेस्टर्न घाट पे है। आइए समझ के देखते हैं। The Kudremukh mines located in the Western Ghats of Karnataka, a hundred percent export unit. Please ध्यान दीजिए, ये इस पे पॉइंट बन सकता है। पहला, पहला भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, और ये बेसिकली पहला भी बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। ये, आ, ये बेसिकली ये जो, आ, बल्लरी चित्रदुर्ग, बल्लरी चित्रदुर्ग, बल्लरी चित्रदुर्ग, चिकमगलुरु, तुमकुरु बेल्ट किस स्टेट में है, कर्नाटका में है। और ये क्यों फेमस है, क्योंकि it is one of the large iron ores in the world. अभी आगे चल के आप लोग पढ़ेंगे, कर्नाटका स्टेट में है, है ना। और उसके बाद इसमें कौन सी माइंस पाई जाती है, कुड़ीरे मुख दिखा, राइट। जैसे वरुण धवन बोलता है ना पलट, कुड़ी को बोलता है ना पलट, ताकि वो उसका मुंह देख सके, तो थोड़ा सा ट्रिक लगा रहे हैं, तो कुड़ीरे मुख दिखा, तो कुदरे मुख माइंस आपको याद हो गई, है ना। और ये हंड्रेड परसेंट एक्सपोर्ट यूनिट है। मैंगलोर पोर्ट से, मैंगलोर पोर्ट से विदेशों को भेजा जाता है, ये डोमेस्टिक यूज में नहीं आता। अब देखते हैं, ये देखो जो पॉइंट मैं आप लोगों से बोल रहा था, Kudremukh deposits are known to be one of the largest in the world, one of the largest in the world, दुनिया के सबसे बड़ी आयरन ओर माइंस में से एक है, right. The ore is transported as slurry. फिर क्वेश्चन आता है भैया स्लरी क्या होता है? स्लरी क्या होता है कि जो सॉलिड ये आयरन ओर होता है उसमें वाटर मिक्स कर देते हैं, मतलब फिफ्टी सेमी सेमी सॉलिड बोल सकते हो आप, मतलब फिफ्टी परसेंट सॉलिड हो गया, फिफ्टी परसेंट लिक्विड हो गया, स्लरी के फॉर्म में आसान हो जाए। फिर पाइपलाइंस के थ्रू पोर्ट पे चला जाता है ना, मार्मागांव पोर्ट पे। अभी हम लोग ये भी देखेंगे मार्मागांव पोर्ट कहाँ पे है। The ore is transported as slurry through a pipeline to port near Mangaluru. तो आइए हम लोग ये जो अपना चारों डिस्ट्रिक्ट्स के नाम है, चारों डिस्ट्रिक्ट्स देखते हैं, ऑलरेडी आप लोग देख चुके हैं, चारों डिस्ट्रिक्ट्स देखते हैं और देखते हैं कि मैंगलुरु पोर्ट कहाँ पे पड़ता है, क्योंकि प्लॉट करने के लिए आ सकता है और हमारा वन मार्कर क्वेश्चन भी बन सकता है। तो चलिए पिछले वाले मैप पे देखते हैं हमारा मैंगलुरु पोर्ट कहाँ पे है। पिछले वाले स्लाइड पे, बेसिकली पिछले वाले स्लाइड पे ये आ गया हमारा, ये हमारा आ गया। एंड हम लोग देखेंगे, हाँ इसको थोड़ा सा हम लोग बड़ा करते हैं और हम लोग देखते हैं। ये देखिए भैया, आप लोग देखिए, ये महाराष्ट्र है, ये अपना कर्नाटका है, ये केरला है, ये तमिलनाडु है। अब ध्यान से देखिए, जहां पे ये केरला का बॉर्डर खत्म हो रहा है ना, केरला का बॉर्डर के दो मिलीमीटर ऊपर, केवल दो मिलीमीटर ऊपर आप, ये रहा आपका मार्मागांव पोर्ट। चलो मैं एम लिखूंगा, ये हो गया आपका मार्मागांव पोर्ट, ठीक है। हाँ ये कर्नाटका ही तो है, ये अपना महाराष्ट्र हो गया, राइट, ठीक है, मार्मागांव पोर्ट हो गया। और, और जो वो चारों डिस्ट्रिक्ट आप लोगों ने देख ही लिए थे, है ना। एक बार फिर से अगर चाहो तो आप लोग देख लो। यहाँ पे हो गया अपना, यहाँ पे अपना हो गया बेल्लरी हो गया, बेल्लरी हो गया, चित्रदुर्ग हो गया, चिकमगलुरु हो गया, तुमकुरु हो गया। तो ये देखिए एक तरीके से ट्रायंगल बन जाएगा इस तरीके से, है ना, ठीक है। अगर आप लोगों के ये डिस्ट्रिक्ट्स के नाम नहीं याद हो रहे हैं ना, तो उसकी एक ट्रिक है, अभी मैं वो ट्रिक भी आप लोगों से शेयर करता हूँ, एक सेकेंड। चलिए उसी स्लाइड पे चलते हैं, फिर आप लोगों से ट्रिक शेयर करता हूँ। चलिए उस स्लाइड पे चलते हैं, ट्रिक शेयर करते हैं कि इन चारों का नाम कैसे याद करें। कहानी, कहानी एक सुनाऊंगा, उस कहानी के हेल्प से आप लोगों को याद हो जाएगा। देखिए आप लोग जानते हैं कि हम लोगों ने याद किया था दिशा, उड़ीसा का दिशा लिया था, दिशा, दुर्गा एंड बल्लरी तीनों फ्रेंड्स थी और महाराष्ट्र होते हुए गोवा गई थी, याद है। तो उसी की हेल्प लेते हैं यहाँ पे। देखिए बल्लरी और दुर्गा यहाँ पे भी हैं, राइट। अब आइए ध्यान से देखिए, लर्न हो जाएगा, आप लोगों को चारों डिस्ट्रिक्ट लर्न करा दूंगा। देखिए ध्यान से देखिए आप लोग, बल्लरी बी ए, बल्लरी, बल्लरी ने, बल्लरी ने Durga D U R G A, basically आप जानते हैं कि बल्लरी और दुर्गा फ्रेंड हैं। बल्लरी ने दुर्गा का चित्र, राइट, बल्लरी ने दुर्गा का चित्र सिक्के से बनाना चाहा, सिक्का, सिक्का लिखते हैं, सिक्का, सी आई के के ए। ध्यान दीजिए, बल्लरी ने, ने मैं छोटे में लगूं, बल्लरी ने दुर्गा का, बल्लरी ने दुर्गा का चित्र सिक्का, सिक्का से बनाना चाह रही थी, राइट। तो बल्लरी दुर्गा से बोलती है कि दुर्गा तू सिक्के मंगा ले, तो सिक्का हो गया, सिक्का मगा, सिक्का मगा, सिक्का मगा, सिक्का मगा लो, राइट, सिक्का मंगा लो। तो बल्लरी ने जब दुर्गा को बोला कि मैं तुम्हारा चित्र बना रही हूं, तुम सिक्का मंगा लो, सिक्के से तुम्हारा चित्र बनाऊंगी, राइट। तो दुर्गा बिजी रहोगी, दुर्गा ने बोला तुम ऑर्डर करो। क्या बोला? तुम ऑर्डर करो, तुम, तुम ऑर्डर करो। तो ऑर्डर नहीं लिखेंगे हम, तुम करो। तो करो नहीं लिखेंगे, तुम कुरु लिख देंगे, तुम कुरु। हालांकि जो डिस्ट्रिक्ट है उसका नाम तुमकुर है, हो सकता है नाम बदल गया हो। अब देखो कहानी क्या बन गई, एक बार ध्यान से सुनते हैं। आप लोग जानते हैं बल्लरी और दुर्गा पहले के दोस्त हैं, आप लोग जानते हैं, राइट। बल्लरी ने कहा, बल्लरी के दिमाग में ख्याल आया कि मैं दुर्गा का, बल्लरी, बल्लरी के मन में ख्याल आया मैं दुर्गा यानी अपनी फ्रेंड का चित्र बनाऊंगी सिक्के से, सिक्के से। तो उसने बोला कि दुर्गा तुम सिक्का मंगा दो। तो दुर्गा कहीं बिजी रहेगी, उसने बोला तुम ऑर्डर करो। तो तुम ऑर्डर करो से देखो तुम कुरु निकल आया, ठीक है। अब जो सिक्का है उसको हम लोग यहां पे एच लगा दो, तो क्या हो गया, चिक्कमगलुरु हो गया। तो इस तरीके से हम लोग लर्न कर सकते हैं। बल्लरी, चित्रदुर्ग, चिकमगलुरु, मंगा, इसको लूर, इसको भी लूरू करना, जैसे बेंगलोर को बंगलुरु, बेंगलुरु बना दिया, इसमें लूरू लग जाएगा। जैसे मैंगलुरु, यहाँ देखो ये मैंगलुरु, इसमें याद रखना लूरू कुरु कर्नाटका में ऐसे चलता है, है ना। तो इसको मैं मिटा देता हूं, इसको हम लोग कर लेते हैं लूरू। तो इस ट्रिक से हेल्प से आप लोग लर्न कर सकते हैं। देखिए क्या ट्रिक बनी हम लोगों की, बल्लरी, चित्रदुर्ग, चिकमगलुरु, तुमकुरु, लर्न हो गया इजीली। कमेंट करके जरूर बताइए ट्रिक कैसी लगी। चलिए अब हम लोग ये देखिए डिस्ट्रिक्ट जैसा आप लोगों ने देखा था, चित्रदुर्ग, बेल्लरी, चिकमगलुरु, तुमकुरु, ये फोर डिस्ट्रिक्ट्स हैं कर्नाटका के। चलिए हम लोग अब नेक्स्ट स्लाइड पे मूव करते हैं। अब हमारा लास्ट आ गया महाराष्ट्र और गोवा बेल्ट। ध्यान दीजिए, हाईली इंपॉर्टेंट है। अब आप लोग जानते हैं महाराष्ट्र गोवा बेल्ट। अब देखो महाराष्ट्र का कौन सा, महाराष्ट्र गोवा, गोवा तो गोवा ही रहेगा। महाराष्ट्र में पिछली बार का दुर्ग बस्तर के साथ क्या था, चंद्रपुर था। अब यहां पे चंद्रपुर नहीं है, रत्नागिरी है। अगर आपको रत्ना याद करने में दिक्कत हो रही है तो हमारे नस, नसीरुद्दीन शाह साहब हैं, बहुत अच्छे एक्टर हैं, उनकी वाइफ रत्ना मैम है, वो, वो भी बहुत अच्छी एक्ट्रेस हैं, तो रत्ना पाठक जी हैं वो। तो आप चाहें तो रत्ना के नाम से, वैसे रत्नागिरी आप लोगों को याद हो जाएगा, रत्नागिरी यानी रत्न का पहाड़। ये देखिए रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट है, महाराष्ट्र का ये देखिए रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट है, और ये रहा अपना गोवा। तो ये अपना कौन सा बेल्ट हो गया, महाराष्ट्र गोवा बेल्ट। ये अपना महाराष्ट्र गोवा बेल्ट हो गया। महाराष्ट्र में रत्नागिरी हो गई और गोवा तो गोवा है ही है। और दूसरा जो हम लोगों ने देखे चंद्रपुर पढ़ा था, जो छत्तीसगढ़ के साथ आता था, चंद्रपुर यहाँ पे है ये, राइट। चलिए आगे देखते हैं। तो बेसिकली जो महाराष्ट्र और गोवा बेल्ट है उसमें क्या क्या है, it includes the state of Goa and state of Goa में कोई दूसरी जगह नहीं है। महाराष्ट्र में क्या हो जाएगा, महाराष्ट्र गोवा बेल्ट, महाराष्ट्र में रत्नागिरी, रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट ऑफ महाराष्ट्र हो गया। दो, अब देखो यहाँ पे क्या है, अभी हम लोगों ने पिछले वालों में, पिछले वालों में क्या पढ़ा, कर्नाटका वालों में क्या पढ़ा, कर्नाटका वाले में हम लोगों ने पढ़ा very high grade, super high grade. यहां पे क्या बोल रहा है, ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए, और स्टील मेकिंग के लिए, और हंड्रेड परसेंट स्टील मेकिंग वाला दूसरा था, ये वाला नहीं था, कर्नाटका वाला नहीं था। कर्नाटका वाला तो हंड्रेड परसेंट एक्सपोर्ट यूनिट है, वो हमारा वो वाला था दुर्ग बस्तर चंद्रपुर वाला था, जिसपे स्टील मेकिंग के लिए था, राइट, जिसकी फिजिकल प्रॉपर्टी स्टील मेकिंग के लिए थी, राइट। ये वाला है the ores are not of very high quality, specifically इसको नोट करिए आप लोग, ध्यान दीजिए। यहां पे जो महाराष्ट्र गोवा बेल्ट में जो iron ore है उसकी क्वालिटी बहुत ज्यादा अच्छी नहीं है, बट फिर भी इसका यूज है और एफिशिएंटली हम इसे एक्सप्लॉइट करते हैं, किसी न किसी काम में आ ही जाएगा जहां पे बहुत ज्यादा मजबूत आयरन की जरूरत नहीं पड़ती होगी। So iron ore is exported through Marmagao port. ध्यान दीजिए, हम लोगों ने चार पोर्ट डिस्कस किए हैं। कर्नाटका में जो माइंस पड़ती है, जो चारों डिस्ट्रिक्ट हैं, वो मार, वो कौन सा पोर्ट है, मैंगलुरु है। महाराष्ट्र गोवा में कौन सा है, मार्मागांव पोर्ट है। अभी इसको भी प्लॉट करना हम लोग सीखेंगे। उसके बाद हम लोगों ने देखा था ना उड़ीसा झारखंड बेल्ट में कौन सा था, पारादीप, वो आप लोग ऑलरेडी सीख चुके हैं, प्लॉट करना मैंने बता दिया है। और उसके बाद दुर्ग बस्तर चंद्रपुर कौन से, कौन से पोर्ट से आ, एक्सपोर्ट करते हैं, जा, जा, जो जापान जाता है और कहां जाता है, साउथ कोरिया, किस पोर्ट से, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, क्योंकि हम लोग उसे ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। चलिए एक बार पहले इसे समझ लेते हैं, पिछली स्लाइड पे चल के समझ लेते हैं। एक्चुअली पिछली स्लाइड पे जाने की जरूरत नहीं, लेकिन फिर भी एक बार आप लोगों को ज्यादा बेहतर समझ में आएगा। पिछली स्लाइड पे चल के समझ लेते हैं। ये देखिए हमारा आ गया। आइए समझते हैं अपना ये जो मार्मागांव है, ये देखिए इधर आइए, ये देखिए आप लोग, ये इसको प्लॉट करना ना बहुत ही आसान है, ध्यान दीजिए। ये देखिए अपना कर्नाटका हो गया, और मैंने आप लोगों के यहां समझाया था जहां पे केरला का बॉर्डर शुरू हुआ है उससे दो मिलीमीटर ऊपर सर्कल बना दीजिए, हो गया आपका कौन सा हो गया, मंगलुरु पोर्ट हो गया। उसके बाद देखिए अपना गोवा है, राइट, और यहां पे ही रत्नागिरी है, तो ये अपना ये वाला बेल्ट हो गया। लेकिन जो मार्मागांव पोर्ट होगा, गोवा के सामने एक ऐसे लाइन बनाइए और अपने आप लिख दीजिए Marmagao port. Simple, I hope आप लोगों को समझ में आ रहा है। चलिए अब इसे छोटा बनाते हैं।
हाँ छोटा बन गया। चलिए अब इसे पढ़ते हैं फटाफट, क्या है हमारा। हाँ, महाराष्ट्र गोवा बेल्ट हम लोग पढ़ रहे थे, तो आइए देख लेते हैं। ये देखिए गोवा है, महाराष्ट्र से बिल्कुल लगा हुआ, तो मार्मागांव पोर्ट अपना ऐसे लाइन बनाइए, यहाँ पे लिख दीजिए मार्मागांव पोर्ट, और रत्नागिरी अपना ये रहा। I hope आप लोगों को समझ में आ रहा है। और एक चीज और हम लोग करने वाले हैं, हाँ ये iron ore is exported through Mormugao port, तो ये भी आएगा, आपको लोग कर ही लेंगे। और देखिए आयरन ओर का, हाँ हम्म, अब हमारा आयरन ओर हो गया। आप लोग जानते हैं फेरस मेटल में हम लोग केवल दो मेटल्स को पढ़ेंगे, एक तो आयरन ओर हो गया जो हम पढ़ चुके हैं, दूसरा है हमारा मैंगनीज। आइए देख लेते हैं, मैंगनीज को भी देख लेते हैं। तो ये रहा हमारा manganese. Manganese is mainly used in the manufacturing of steel and ferro manganese alloy. Please इसे याद कर लीजिए, राइट। मैंगनीज, मैंगनीज किसके मैन्युफैक्चरिंग में काम में आता है? स्टील। स्टील की देखिए, स्टील ऐसे के लिए देखो, स्टील बनाने के लिए क्या क्या चाहिए? दो चीजें चाहिए, क्या? आयरन ओर भी चाहिए और मैंगनीज भी चाहिए, ठीक है। दूसरा फेरो, फेरो मैंगनीज अलॉय, अगर अलॉय भी बनाते हैं, फेरो यानी आयरन हो गया, मैंगनीज थोड़ा मैंगनीज आप लोग जानते हैं, तो दो चीजें बनाने के लिए हमें मैंगनीज की जरूरत पड़ती है। प्लीज इसे अच्छे से लर्न कर लीजिए। अच्छा, कितनी मात्रा में, कितनी क्वांटिटी में मैंगनीज की जरूरत पड़ती है? देखिए अगर हम 10 केजी मैंगनीज मिलाएंगे तो 1 टन ऑफ स्टील तैयार हो गया। यानी स्टील बनाने के लिए मैंगनीज चाहिए चाहिए। स्टील बनाने के लिए पहला क्या चाहिए? आयरन ओर चाहिए। दूसरा क्या चाहिए? मैंगनीज। अगर हम 10 केजी मैंगनीज बनाएंगे तो 1 टन स्टील हम बना पाएंगे। बेसिकली मैंगनीज भी इंपॉर्टेंट है। It is also used in manufacturing of, ध्यान दीजिए, ब्लीचिंग पाउडर। जो ब्लीचिंग पाउडर बेसिकली वाटर में, आ, वाटर को प्यूरिफाई करने के लिए मिलाया जाता है। बेसिकली जो कीड़े वगैरह होते हैं मर जाते हैं। जो रूरल एरिया के स्टूडेंट्स, हालांकि अब तो कुएं से पानी नहीं निकालते, बचपन में मुझे याद है जब मैं गांव विजिट किया करता था तो जब कुएं के पानी में आ, कीड़े हो जाते हैं तो उसमें ब्लीचिंग पाउडर मिला देते थे ताकि आ, पानी के जो कीड़े हैं वो मर जाएं, राइट। तो ब्लीचिंग पाउडर हो गया। ब्लीचिंग पाउडर के और भी ढेर सारे यूज़ हैं। इंसेक्टिसाइड, फार्मर्स जो हमारे किसान भाई हैं, इंसेक्टिसाइड में भी मैंगनीज का यूज़ होता है। और पेंट्स, पेंट तो हम सारे यूज़ ही करते हैं। ये देखिए पेंट लगा हुआ है, आपके घर में भी लगा होगा। तो मैंगनीज का यूज़ पेंट बनाने में भी किया जाता है, राइट। अब अब एक एक क्वेश्चन आता है, अब एक क्वेश्चन ये आ सकता है कि भाई मैंगनीज को प्रोड्यूस करने वाले मेजर स्टेट्स कौन है? इसको भी लर्न करने की एक बहुत अच्छी ट्रिक है। हालांकि मैगजीन मैंगनीज मैगजीन बोल रहा था मैं, मैंगनीज को प्रोड्यूस करने वाले जो मेजर स्टेट्स हैं उसमें सबसे पहला नाम आता है अपना मध्य प्रदेश का। लेकिन पहले ट्रिक देख लेते हैं हम लोग ट्रिक क्या बनाने वाले हैं। बेसिकली देखिए जो फैक्ट्स ऑफ फिगर है, जो अभी जो लेटेस्ट फिगर है, जो, जो 2024 की बोर्ड की एग्जाम वाली बुक में जो दिया हुआ है, उसमें जो स्टेट्स, जो मतलब मैंगनीज को, जो मैंगनीज के मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं, स्टेट्स का प्लेस तो वही है, उसमें कोई चेंज नहीं, बट जितने परसेंटेज वो कंट्रीब्यूट करते हैं उसमें आगे पीछे हो गया, बट उससे परसेंटेज नहीं पूछेंगे किस स्टेट से कितने परसेंट होता है, पहले बेसिकली ये पूछेंगे। हम फर्स्ट फोर स्टेट्स जान लेते हैं मैंगनीज को प्रोड्यूस करने वाले कौन कौन से हैं, चार जान ले, फर्स्ट फोर को हम देखते हैं।
तो सबसे पहले हमारा मध्य प्रदेश, दूसरे नंबर पे देखिए मैं क्या बोल रहा हूं, मेजर मैग्नीज प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन कौन से हैं। पहला हमारा मध्य प्रदेश है, दूसरा महाराष्ट्र है, तीसरा उड़ीसा है और चौथा कर्नाटका है। अगर इसको आप लोगों को लर्न करने में दिक्कत हो रही है, अगर इसको लर्न करने में दिक्कत हो रही है, तो इसकी एक ट्रिक अभी आप लोगों से शेयर कर रहा हूं, आप लोग याद कर लेंगे। इसकी पहला क्या हो, four major manganese producing states are Madhya Pradesh, महा sorry Madhya Pradesh, Maharashtra, Madhya Pradesh, Maharashtra, I think मैं भूल रहा हूं, उड़ीसा और कर्नाटका। मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा और कर्नाटक। कैसे याद करेंगे इसको? याद करने का बहुत आसान सी तरीका है, इसको ऐसे याद कर सकते हैं हम लोग। देखिए ये ट्रिक है, आप लोग याद हो, इससे कभी नहीं भूलेंगे। मैड दिशा, mad, mad Disha, mad Disha, mad Disha, mad Disha car से, मैड दिशा कार से महाराष्ट्र गई, महाराष्ट्र, मैड दिशा कार से महाराष्ट्र गई। अब देखिए गई को मैंने छोटे में लिखा, क्यों? क्योंकि ये हेल्पिंग वर्ड्स हैं, से को भी हमने काट दिया। अब देखिए तो हमारे अगर आपको लर्न करना है कि मेजर मैग्नीज प्रोड्यूसिंग स्टेट्स, तो हमारे कौन कौन से हो गए? मैड दिशा कार से महाराष्ट्र गई। मैड मतलब मध्य प्रदेश, देख लीजिए, मैड मतलब मध्य प्रदेश, दिशा मतलब उड़ीसा, कार मतलब कर्नाटका, महाराष्ट्र आप लोग जानते हैं। लेकिन ऑर्डर याद रखिएगा, सबसे पहला यहां आप चाहो तो ऐसे आप लोग फॉर्मूले में लिख लेना, इसीलिए इसीलिए आप लोगों से बोला था पेन नोटबुक लेके बैठने के लिए। मध्य प्रदेश का नाम पहला है, नाम नहीं, मध्य प्रदेश का स्थान पहला है। मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स कौन कौन से हैं? मध्य प्रदेश हो गया, महाराष्ट्र हो गया, उड़ीसा हो गया और मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा एंड कर्नाटका। तो इस फॉर्मूले की हेल्प से आप लोग याद कर सकते हैं। इसकी चाहे तो आप लोग वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Now will move to the next slide. और देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में क्या है। ये नेक्स्ट स्लाइड में ये जो नेम ऑफ प्लेसेस हैं ऑलरेडी मैं आप लोगों को समझा चुका हूं, फिर भी एक बार आप लोग चाहें तो देख लीजिए, है ना। अगर देखिए ये ये देखिए अपना कर्नाटका का, ये अपना कर्नाटका का मैप है। ये रहा अपना बेल्लरी, ये रहा अपना चिकमगलुरु, ये रहा अपना चित्रदुर्ग, ये रहा अपना तुमकुरु। आप लोग इसे खाली मैप में प्लॉट कर लीजिए। एंड uh, ये तो आप लोगों ने देख लिया था, महाराष्ट्र का चंद्रपुर है, महाराष्ट्र का रत्नागिरी है। इससे आप लोगों को काफ़ी हेल्प मिलेगी। ये अपना दुर्ग बस्तर है छत्तीसगढ़ का, और ये अपना दुर्ग है। दुर्ग एक्चुअली ना रायपुर कैपिटल है छत्तीसगढ़ की, उसके पास में ही है, उसके वेस्ट में है।
और ये आप लोगों ने गोवा एंड नोआमुंडी देख लिया था, और ये अपना मयूरभंज एंड केंदुझर आप लोगों ने देख लिया था। एंड uh, दोस्तों आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई। कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। Till then keep learning, keep growing. Thank you so much.